Hi twelfthies, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइस आज की इस वीडियो में हम अपने money chapter को जो कि मैक्रो Economics है उसको रिवाइज करेंगे, उसके इंपॉर्टेंट कंसेप्ट देखेंगे जो कि MCQs में पूछे जा सकते हैं, प्लस एजर्शन एंड रीजनिंग में आ सकते हैं। सो आपको ये कंसेप्ट आनी चाहिए। छोटा सा चैप्टर है, स्कोरिंग है, अगर आप कर लोगे स्कोर कर सकते हो। सो ध्यान से पढ़ना है इस चैप्टर को। देखो आज की, आज जो मैंने इसमें important topics लिए हैं उसमें सबसे पहले इसके मीनिंग से स्टार्ट करते हैं, क्योंकि मीनिंग पता होना बहुत ज़रूरी है। तो money क्या होता है? Money का मतलब आप स-, आप सब जानते हो, जो भी आपके जेब में रखा हुआ कैश है वो money है, जिससे आप सब कुछ चाहे खरीद सकते हो। होता है ना एक डायलॉग, हम पैसे से क्या नहीं खरीद सकते, तो कोई बोलता है प्यार नहीं खरीद सकते। प्यार दूर की चीज़ है, लेकिन बाकी सारी चीज़ें तो आ जाएंगी ना, फॉरेन ट्रिप तो हो जाएगी ना, तो पैसे से सब कुछ खरीदा जा सकता है आज की डेट में। अब जब बार्टर सिस्टम था ना गाइस, बार्टर सिस्टम आपको पता है, जब हमारे को हम दूसरे से वस्तु से आदान प्रदान करते थे, वस्तु बोले तो थिंग्स, यानी कि मेरे को जूते चाहिए, उसको चप्पल चाहिए, तो आप, आपस में एक्सचेंज कर ली, that is called barter system. मुझे चावल चाहिए, उसको आटा चाहिए, तो मेरे पास चावल होना चाहिए, उसके पास आटा होना चाहिए, ऐसे करके बार्टर सिस्टम होता था। दिक्कत होती थी, नहीं हो पाता था, सब कुछ, अ, प्रॉपर तरीके से नहीं था, दिक्कतें थी इसमें। चार दिक्कतों की बात करी जाती है guys. Lack of double coincidence, यानी कि जो मुझे चाहिए वो सामने वाले के पास हो और जो सामने वाले को चाहिए वो मेरे पास हो, तो वो पॉसिबल नहीं है हर बार होना। Second, lack of common measure of value. अब भाई सामने वाले को अगर जूता चाहिए मेरे पास रखा है, मुझे आटा चाहिए उसके पास रखा है, लेकिन कितनी क्वांटिटी में हम एक्सचेंज करें, तो कोई मेजर नहीं कर सकते थे हम। Lack of standard for deferred payment, हम ऐसा भी नहीं कर सकते कि भाई ले जा, हम तेरे को दस महीने बाद तेरे इंस्टॉलमेंट करेंगे, दस महीने बाद किस क्वालिटी की इंस्टॉलमेंट करने वाले हो आप, क्या देने वाले हो उसको, तो बड़ी दिक्कत थी इसमें। उसके बाद है lack of store of value, ऐसा भी नहीं कर सकते कि आप इन चीज़ों को स्टोर करके रख लो। अब जी जैसे पैसे को स्टोर करके रखते हैं हम लोग, तो हमें पता है दस साल के बाद भी उसकी वैल्यू और बढ़ेगी ही, राइट। लेकिन हम लोग आटा चावल वस्तुओं को स्टोर करके नहीं रख सकते थे। तो इन सारी कमियों को दूर करने के लिए आया money. Money ने वो सारे चार काम करे जो चार काम बार्टर सिस्टम में नहीं थे। अब आप बोलोगे कि ये मैं क्यों पढ़ा रही हूँ गाइस, क्योंकि इसके ऊपर केस स्टडी आती है, वो आपको एक केस स्टडी दे देंगे कि भाई ये काम था और ये काम नहीं हो पा रहा, यानी कि वो बंदा उसको डेफर्ड पेमेंट नहीं कर पा रहा था, तो कौन सा फीचर है money का जो नहीं है यहाँ पे, तो lack of standard for deferred payment नहीं है। तो आपको ये पता होना चाहिए क्योंकि money ये चारों काम बखूबी करता है, राइट। इसके बाद गाइस जो बात करी जाती है, money बस यही चार काम करता है, बट ये चार काम अपने में सब कुछ है।
सेकेंड चीज जो टॉपिक है guys, money supply. Money supply आप लोगों को पता है, money सप्लाई का मतलब होता है currency held by the public at a particular point of time, यानी कि एक समय पर लोगों के पास कितना पैसा है उसे हम money सप्लाई कहते हैं, ठीक है। तो currency held by the public only आता है इसमें, इसमें गवर्नमेंट नहीं आता, इसमें बैंक नहीं आते आपके। तो इस पर आपका एमसीक्यू आ सकता है कि currency held by public means क्या होता है। तो जो करेंसी पब्लिक के पास है, चाहे वो नोट्स है चाहे वो कॉइन्स है, दोनों चीज़ें आ जाती है, लेकिन इसमें आपका बैंक और कौन नहीं आता, गवर्नमेंट नहीं आती, तो इस पर एमसीक्यू आ सकता है। दूसरा एमसीक्यू आता है गाइस, money सप्लाई एक फ्लो कंसेप्ट है या स्टॉक कंसेप्ट है। तो money सप्लाई जो है एक स्टॉक कंसेप्ट है, बिकॉज ये कैलकुलेट किया जाता है at a particular point of time पर, उसे हम स्टॉक कंसेप्ट कहते हैं। और फ्लो कंसेप्ट किसे कहते हैं, जब एक पीरियड ऑफ टाइम आ जाए, छः महीना, दो महीना, चार महीना, वो फ्लो कंसेप्ट होता है। बट money क्योंकि एक दिन पर कैलकुलेट किया जाता है कि आज के दिन बताओ करेंसी कितनी है लोगों के पास, तो इसीलिए इसको स्टॉक कंसेप्ट कहते हैं, ठीक है। थर्ड जो टॉपिक है गाइस इसमें दैट इज एम वन जो आपके सिलेबस में आ रहा है, M two, M three, M four नहीं आ रहा, करने की नीड नहीं है, एम वन आ रहा है। एम वन यानी कि जो money सप्लाई में हम किन चीज़ों को इंक्लूड करते हैं, तो currency and coins with the public, लोगों के पास कितना पैसा रखा है, चाहे वो नोट है चाहे वो सिक्के हैं। दूसरा चीज demand deposit of a commercial bank, यानी कि कमर्शियल बैंक के पास कितना पैसा जमा हो रखा है लोगों का। Third thing other other deposit with RBI, RBI के पास कितना पैसा जमा है बाहर से, वर्ल्ड बैंक से, फॉरेन इंस्टीट्यूशन से। बट इसमें जो चीज़ आपको ध्यान में रखनी है, अदर डिपॉजिट में हमारी अगेन गवर्नमेंट और हमारे कमर्शियल बैंक नहीं आते हैं, तो गवर्नमेंट और कमर्शियल बैंक को आप इसमें एक्सक्लूड करके चलोगे। इसके बाद गाइस एक इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है, नेट डिमांड डिपॉजिट किसे कहते हैं, इस पर एमसीक्यू आ सकता है। तो नेट डिमांड डिपॉजिट होता है जो भी करेंसी कमर्शियल बैंक के पास है, है ना, पब्लिक की जो हम लोगों ने बैंक के पास जमा करा रखी है, उसे नेट डिमांड डिपॉजिट कहते हैं। यानी कि इसमें हम क्या इंक्लूड नहीं करते, तो हम इसमें क्या इंक्लूड नहीं करते, इंटर बैंक डिपॉजिट को इंक्लूड नहीं करते, वो एक्सक्लूड होता है। यानी कि एक बैंक ने, एच डी एफ सी ने अपना पैसा आई सी आई सी आई के पास जमा करा रखा है, तो वो नहीं आएगा। तो आपको ये ध्यान रखना है। तो अगर आपको केस स्टडी आती है नेट डिमांड डिपॉजिट में क्या चीज़ एक्सक्लूड करी जाती है, तो इंटर बैंक डिपॉजिट एक्सक्लूड किया जाता है। उसके बाद एक छोटा सा टॉपिक है गाइस, हाई पावर्ड money, जो कि मुझे लगता है आपको पता होना चाहिए। हाई पावर्ड money किसे कहते हैं, जो कि money M one से इसको कंपेयर किया जाता है समटाइम्स, तो इससे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग माना जाता है। काहे? क्योंकि हाई पावर्ड money में करेंसी हेल्ड बाय पब्लिक तो आता ही है, जो कि इसमें भी आता है, currency and coins with the public, but इसमें क्या आता है, cash reserve with the bank, यानी कि इसमें बैंक का पैसा भी इंक्लूड कर लिया जाता है जो उनके पास रिजर्व में पड़ा है। तो इसलिए ये जो है थोड़ा वाइडर टर्म माना जाता है इससे। तो दोनों चीज़ें कौन सी, currency held by public and the second thing is cash reserve with the bank. तो गाइज ये एक छोटा सा चैप्टर है बट स्कोरिंग है, क्योंकि ये चीज़ें नॉर्मल जनरल नॉलेज की है जो आपको एक बार आप पढ़ लोगे अच्छी तरीके से हो जाएगी और इसके MCQs आप अटेम्प्ट कर सकते हो। कोई भी दिक्कत आती है तो मेरे से इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हो या फिर कमेंट के थ्रू youtube पर। Thank you.